एक बार की बात है, एक लोमड़ी रहती थी जो हमेशा अपने पड़ोसी का मजाक उड़ाती थी सारस। एक दिन लोमड़ी ने सारस की कीमत पर खुद का मनोरंजन करने की योजना के बारे में सोचा। तुम्हें आना चाहिए और आज मेरे साथ भोजन करना चाहिए, उसने सारस से कहा। जिस चाल को वह खेलने जा रहा था उस पर खुद को मुस्कुराते हुए कहा। सारस ने सहर्ष निमंत्रण स्वीकार कर लिया। वह सही समय पर पहुंचे और बहुत अच्छी भूख के साथ। रात के खाने में लोमड़ी ने सूप परोसा, लेकिन इसे एक बहुत ही उथले डिश में सेट किया गया था। अपनी लंबी चोंच के कारण सारस को सूप की एक बूंद भी नहीं मिल पाती थी और वह केवल अपनी चोंच को गीला कर सकता था। फॉक्स ने सूप को आसानी से चाटा और सारस की निराशा को बढ़ाने के लिए आनंद का एक शानदार प्रदर्शन किया। भूखा सारस लोमड़ी पर बहुत क्रोधित हुआ, लेकिन सारस एक शांत और स्वभाव का व्यक्ति था, इसलिए उसे वहां अपना गुस्सा दिखाने में कोई फायदा नहीं हुआ। इसके बजाय सारस ने अगले दिन लोमड़ी को अपने घर पर खाने के लिए आमंत्रित किया। लोमड़ी तुरंत आ गई और उसे बहुत भूख लगी थी। सारस ने मछली का रात का खाना परोसा जिसमें बहुत स्वादिष्ट गंध थी। सारस ने बहुत संकरी गर्दन के साथ एक लंबे जार में रात का खाना परोसा। सारस अपने संकीर्ण।